हमारे पास दो टाइप्स के printers होते हैं, नंबर वन impact printers और Non Impact Printers. सबसे पहले देखते हैं impact printers क्या होते हैं। Impact printer हमारे पास ऐसे printers होते हैं जो आपकी आउटपुट स्ट्राइकिंग की मदद से प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि जब दो चीज़ें आपस में टकराती हैं उसे हम क्या कहते हैं, स्ट्राइकिंग हो रही है। तो impact printer हमारे पास ऐसे printers होते हैं जो इमेज आपका किसी की स्ट्राइकिंग के थ्रू प्रोड्यूस करते हैं। अब स्ट्राइकिंग किसी पिन्स की हो सकती हैं या किसी और चीज़ की भी स्ट्राइकिंग हो सकती है। Impact printers हमारे पास टाइपराइटर की तरह दिखाई देते हैं, कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं आपके पास impact printers. ये क्या करते हैं, आपका जो इमेज है वो स्ट्राइकिंग के थ्रू प्रोड्यूस करते हैं। इसमें हमारे पास कोई पिन्स हो सकती हैं जो क्या करती हैं, जो आपके एक इंक रिबन के ऊपर स्ट्राइक करती हैं। वो इंक रिबन आपका आपके पेज के ऊपर, आपके पेज के साथ जब वो टच करता है तो क्या करता है, आपके जो भी करैक्टर्स हैं या इमेजेस हैं वो उस पेज के ऊपर प्रिंट कर देता है। Impact printers हमारे पास एक ओल्ड टेक्नोलॉजी है, इसलिए इसकी जो क्वालिटी है, प्रिंटिंग क्वालिटी, वो इतनी अच्छी नहीं होती और ना ही इसकी जो प्रिंट करने की स्पीड है वो ज़्यादा तेज़ होती है। ये बहुत स्लो स्पीड से प्रिंटिंग करते हैं। और एक और इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि प्रिंट करते वक्त बहुत ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस करते हैं। नॉइज़ किस लिए होता है, क्योंकि हमने देखा कि impact printers क्या करते हैं, स्ट्राइकिंग के थ्रू इमेज को प्रोड्यूस करते हैं। तो जब दो चीज़ों की स्ट्राइक होती है तो वो क्या करते हैं, एक नॉइज़ प्रोड्यूस करता है। इसकी वर्किंग कुछ इस तरह से होती है कि सबसे ऊपर हमारे पास पिन्स होती हैं, वो पिन्स के उसके नीचे हमारे पास एक इंक रिबन होता है और इस इंक रिबन के नीचे हमारे पास पेज होता है। जो पिन्स हैं वो इंक रिबन के ऊपर स्ट्राइक करती हैं। इंक रिबन आपका आपके पेज को जैसे ही टच करता है तो वो क्या करता है, आपका जो भी रिक्वायर्ड आउटपुट है उस पेज के ऊपर प्रिंट कर देता है। Impact printers के हमारे पास बहुत सारी टाइप्स हैं, जिसमें से जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली टाइप्स हैं उसमें है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, सेकंड पे आता है हमारे पास डेजी व्हील प्रिंटर, थर्ड पे मेरे पास है जी लाइन प्रिंटर। इन तमाम टाइप्स को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे लेकिन अपने नेक्स्ट lecture के अंदर। सेकंड जो हमारे पास printers की टाइप है वो है non impact printers. Non impact printers हमारे पास ऐसे printers होते हैं जो स्ट्राइकिंग के बगैर इमेज को प्रोड्यूस करते हैं। ये printers डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करते हुए आपकी इमेज को या आपकी आउटपुट को प्रिंट करते हैं। फॉर एग्जांपल इन टेक्नोलॉजीज़ में हमारे पास स्प्रे इंक हो सकती है कि इंक को स्प्रे करते हुए इमेज के ऊपर हम इंक की क्या करेंगे, स्प्रे करेंगे और क्या होगा, आपका आपके आउटपुट या आपका जो रिजल्ट है वो प्रिंट हो जाएगा। सेकंड में हम हीट की मदद से प्रिंट कर सकते हैं और प्रेशर की मदद से भी अपने इमेज को प्रिंट कर सकते हैं। Non impact printers हमारे पास प्रिंटर की एडवांस टेक्नोलॉजी है, इसलिए इनकी जो क्वालिटी है ये भी impact printer की निस्बत काफ़ी बेहतर होती है। इसके अलावा इसकी इनकी जो स्पीड है वो भी impact printer की निस्बत काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है। और इसका एडवांटेज एक और ये भी है कि ये नॉइज़ बिल्कुल भी प्रोड्यूस नहीं करते। ड्यूरिंग द प्रिंटिंग जो आपके Non Impact Printers हैं ये प्रिंट करते वक्त कोई भी नॉइज़ प्रोड्यूस नहीं करते। Non Impact Printers की कुछ टाइप्स को देखते हैं। इसमें हमारे पास लेज़र प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और थर्मल प्रिंटर। इन टाइप्स को हम डिटेल्स में नेक्स्ट lecture के अंदर देखेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.